Hello everyone, welcome back to J kitchen Tadka. आज हम बनाएँगे कुंदरू की सब्ज़ी, बहुत ही चटपटी बनेगी। आप इसे दाल चावल पर साइड डिश में भी ले सकते हैं और रोटी पराठा के साथ भी बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने लिया है, देखिए ये कुंदरू है, ये करीब 300 ग्राम कुंदरू है। इसको हमने लंबे पीसेस में कट कर लिया है। एक कुंदरू के चार पीस किए हुए हैं और एक छोटा प्याज स्लाइस किया हुआ है। तो यहाँ पर पैन हम गरम कर लेंगे और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। और तेल जब हमारा गरम हो जाएगा तो हम डाल देंगे आधा चम्मच डाल देंगे कलौंजी के सीड और ये मगरेल मगरेल भी बोलते हैं इसे लोग। तो इसे हम थोड़ा सा भुन जाने देंगे। तो जो हमने अनियन काट के रखा था अब हम उसे डाल देंगे। तो अनियन को भी हम थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाए। तो देखिए यहाँ पर हम इस तरह से इसको फ्राई कर लेंगे और ये अब इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे कुंदरू जो हमने कट करके रखे हैं। तो देखिए हमने सारा कुंदरू डाल दिया है इसमें और इसको हम अब अच्छे से मिक्स कर देंगे ऑयल में, जिससे अच्छे से ये चारों तरफ से ऑयल से लिपट जाए। तो देखिए इस तरह से चलाते हुए हम इसको एक बार मिक्स कर देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इन कुंदरुओं को हमें पकाना है, सॉफ्ट करना है। तो इसलिए अब हम इसमें डाल देंगे सॉल्ट। सॉल्ट हमेशा अपने स्वादानुसार डालें। तो यहाँ पर देखिए हमने एक चम्मच सॉल्ट डाल दिया है। अब इस सॉल्ट को डालकर भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे हमारा कुंदरू अच्छे से जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए इस तरह से मिक्स करते हुए अब हम इसे ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए, जिससे ये अच्छे से पक जाए। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए ढक्कन हटाया। अब हम इसे दो तीन मिनट के बाद एक बार और इसको उलट पुलट देंगे, जिससे ऊपर वाला नीचे हो जाए, नीचे वाला ऊपर, जिससे अच्छे से सब तरफ से कुंदरू पक जाए। तो देखिए इस तरह से हमने इसको इस चला दिया है, मिला दिया है। अब हम इसको एक से दो मिनट के लिए और ढक देंगे, जिससे ये अब अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए अब हम इस पर ढक्कन लगा देंगे। तो यहाँ पर ढक्कन लगा दिया है। अब यहाँ पर हमने मसाले लिए हैं कुछ सूखे। यहाँ पर एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है, एक चम्मच रेड चिली पाउडर है, आधा चम्मच जीरा पाउडर है और आधा चम्मच लिया है सौंफ का पाउडर। तो देखिए यहाँ पर अब हमने फिर हटा के देखा ढक्कन, तो अच्छे से कुंदरू सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इस पॉइंट पे अब हम डालेंगे जो हमने सूखे मसाले हमने तैयार किए हैं, उनको अब हम डाल देंगे। तो देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम मसाले डाल देते हैं। एक बार चला दिया है, इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। तो सूखे मसाले हम इसमें सारे डाल देंगे और इस तरह से इसको अब अच्छे से थोड़ी देर के लिए भून लेंगे और भूनने के बाद हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पर इसी तरह से थोड़ी थोड़ी देर में उलटते पुलटते हुए थोड़ा सा गोल्डन कर लेंगे, जिससे ये करारे से चटपटे से बनकर तैयार हो जाएँ। तो देखिए दो से तीन मिनट हुआ है और अच्छा सा कलर भी आ गया है इन कुंदरुओं पर और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुए हैं। तो इनको अब हम देखिए सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सर्व कर लिया है। ये भी टेस्टी बना है। अगर रेसिपी पसंद आती है मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।